आज आपके लिए ऐसी वैकेंसीज लेकर आया हूं जो कब निकलती हैं और कब चली जाती हैं बच्चों को पता ही नहीं चलता। Hello students, my name is Azhar Khan and welcome to my YouTube channel khantrickster. So दोस्तों, ICMR ने अनाउंस कर दी है एलडीसी, यूडीसी, स्टेनोग्राफर के लिए भर्ती। इसकी डिटेल में बात करेंगे कि ICMR क्या है या NCDIR क्या है, इसमें सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहता है, कितनी पोस्ट है, कितनी सैलरी है, एज क्राइटेरिया क्या है, सब बात करेंगे आज की इस वीडियो में। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो और बहुत इंपॉर्टेंट वैकेंसी है, इसलिए इस क्लास को एंड तक जरूर देखेगा और दूसरों के साथ भी शेयर कीजिएगा। सो यहाँ पर शुरुआत करते हैं। सबसे पहले ICMR दोस्तों क्या है, देखिए Indian Council of Medical Research ICMR कहलाता है। इसके ये बॉडी है किसकी, National Centre of Disease Informatics and Research में वैकेंसीज अनाउंस की गई हैं और ये आता है हमारी Department of Health Research, Ministry of Health and Family Welfare, Government of India के थ्रू। ये एक परमानेंट जॉब है दोस्तों, ये एक परमानेंट जॉब है। अगर आपकी जॉब लगती है तो परमानेंट जॉब लगेगी। मेल फीमेल दोनों इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, मेल और फीमेल दोनों इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और ये ऑल ओवर इंडिया की वैकेंसी, यानी कि ऑल ओवर इंडिया के स्टूडेंट्स इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। ऐसे नहीं है आप किसी पर्टिकुलर स्टेट के हैं तो आप इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते, किसी भी स्टेट का बच्चा इसके लिए अप्लाई कर सकता है। ये है इसकी ऑफिशियल वेबसाइट www.ncdirindia.org, ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, ठीक है। अब डिटेल में बात करते हैं इसकी नंबर ऑफ पोस्ट की, कि पोस्ट के अकॉर्डिंग आपसे क्या क्या मांगा गया है, क्या क्या क्वालिफिकेशन है, क्या एज क्राइटेरिया, ठीक है। यहाँ पर सबसे पहले डेट देख लो भाई, डेट जान लो। सबसे पहले इसके रजिस्ट्रेशन ऑलरेडी शुरू हो चुके हैं 28 नवंबर से और लास्ट डेट इसके अप्लाई करने की है दोस्तों 29 दिसंबर शाम के 5 बजे तक। तो इससे पहले पहले आप इसके लिए अप्लाई कर दें अगर आप इस जॉब के लिए इंटरेस्टेड हो और क्वालिफाइड हैं तो, ठीक है। सो अब बात करते हैं एक एक करके। सबसे पहले आते हैं, तो पहली है अपर डिवीजन क्लर्क की पे मैट्रिक्स। इसमें क्या रहने वाला है दोस्तों, देखिए 25,500 से शुरुआत होती है, 81,100 तक इसकी मंथली सैलरी आपकी हो जाती है। यहाँ पर आपकी नंबर ऑफ पोस्ट हैं दो, दो नंबर ऑफ पोस्ट हैं, वो भी किसकी, जनरल वालों के लिए नंबर ऑफ पोस्ट हैं 2। अब आप ये मत सोचिएगा कि नंबर ऑफ पोस्ट कम है तो मैं इसके लिए अप्लाई नहीं करूं। जिस जितनी नंबर ऑफ पोस्ट कम होती है दोस्तों, ये ऐसी वैकेंसीज हैं जो बच्चे ध्यान ही नहीं देते जिसपे, यानी कि आपका जो कंपटीशन होता है बहुत ही कम होता है और जिनको ये पता होता है इन पोस्ट के बारे में, ये निकली हैं, कब निकलती हैं, वो इस इन वैकेंसीज में इन इसमें सिलेक्शन पा जाते हैं, है ना। अब यहाँ पर देखिए वैकेंसी अप्लाई करने के लिए दोस्तों ज़्यादा फीस नहीं मांगी गई है, 300 इसके लिए एप्लीकेशन की फीस रखी गई है जनरल और ओबीसी वालों के लिए।
और बाकी के लिए ये फॉर्म फ्री रहेगा S C S T category वालों के लिए, ठीक है। सो इतनी भी ज़्यादा फीस नहीं है, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं और पढ़ना शुरू कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए क्या मांगा गया है, degree of a recognise university, आपसे बैचलर डिग्री मांगी गई है किसी भी फील्ड में। देन आपसे मांगी गई typing speed of 35 word per minute in English और 30 words per minute in Hindi, ठीक है। तो ये दो क्वालिफिकेशन मांगी गई है इसमें। ये डिजायरेबल क्वालिफिकेशन होती है दोस्तों, अगर दोनों बच्चे साथ में पढ़ रहे हैं जिनके पास ये डिजायरेबल पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री है और ये डिग्री ग्रेजुएट हैं और पोस्ट ग्रेजुएट हैं तो उनको ज़्यादा प्रेफरेंस मिलती है जो पोस्ट ग्रेजुएट हैं, ये याद रखिएगा, ठीक है। बस इतना फर्क है, लेकिन आप अप्लाई कर सकते हैं अगर आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री है तो, ठीक है, और टाइपिंग स्पीड है आपकी इतनी। एज क्राइटेरिया देख लीजिए, 18 से 27 साल आपको एज इसमें होनी चाहिए। रिलैक्सेशन वही है, plus three years for OBC plus five years for SC ST categories. Then आगे आते हैं नेक्स्ट पे एलडीसी लोअर डिवीजन क्लर्क के लिए। देखिए यहाँ पर लोअर डिवीजन क्लर्क के लिए पे मैट्रिक्स है 19,900 से शुरुआत होती है, 63,200 तक इसकी चली जाती है। नंबर ऑफ पोस्ट हैं दो, एक ओबीसी के लिए और एक जनरल वालों के लिए। ट्वेल्थ क्लास पास होना चाहिए या equivalent qualification. Typing speed same है, 35 words minute words per minute in English, ठीक है। यहाँ पर ट्वेल्थ मांगी गई है दोस्तों। अपर डिवीजन में हर जगह जहाँ भी ये पोस्ट निकलते हैं अपर डिवीजन की ग्रेजुएशन मांगी होती है और लोअर डिवीजन की ट्वेल्थ मांगी गई होती है, ठीक है। यहाँ पर डिजायरेबल ग्रेजुएट्स हो गए वही। अब आगे इसकी इसकी भी एज 18 से 27 साल मांगी गई है, रिलैक्सेशन सेम है एज का। आगे आ जाइए स्टेनो की, स्टेनोग्राफर की पोस्ट है, नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं तीन वैकेंसीज हैं इसमें दोस्तों। बेशक वैकेंसी कम है लेकिन ये याद रखिएगा दोस्तों परमानेंट जॉब है और मिनिस्टर मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ में आपकी जॉब लगेगी, इससे बढ़िया क्या हो सकता है ना। तो यहाँ पर देखिए थ्री पोस्ट हैं इसकी, सैलरी पच्चीस हजार पाँच सौ से एटी वन थाउजेंड वन हंड्रेड तक इसकी चली जाती है। ट्वेल्थ मांगी गई है इसमें भी और typing speed 80 words per minute होनी चाहिए शॉर्ट हैंड इन इंग्लिश और इन हिंदी, ठीक है। तो शॉर्ट हैंड जो बच्चे गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं ना दोस्तों, वो स्टेनो की पोस्ट उनके लिए एक ऑप्शन हो जाता है अगर उनकी टाइपिंग स्पीड यानी कि शॉर्ट हैंड राइटिंग आती है उनको, शॉर्ट हैंड आती है तो। और शॉर्ट हैंड सीखना कुछ ज़्यादा मुश्किल काम नहीं है दोस्तों, विद इन सिक्स मंथ में आप इसके लिए एक्सपर्ट हो जाते हैं। तीन दो तीन महीने में आपको आ जाती है बहुत अच्छी कि आप इस ये जो शॉर्ट हैंड का ये वाला पोर्शन है टाइपिंग स्पीड वर्ड 80 पर वर्ड पर मिनट, ये आराम से क्लियर कर लेते हैं। तो बच्चे को सीखनी चाहिए, ये भी एक ऑप्शन खुल जाता है बच्चों के लिए, ठीक है भाई। तो इसमें एज 18 से 27 साल मांगी गई है, डिजायरेबल क्वालिफिकेशंस ग्रेजुएट होने चाहिए, बस वही है। आगे चलो भाई, चलिए अब इसके आ जाते हैं प्रोसेस पे। सिलेक्शन प्रोसेस कैसे रहता है इसका? सिलेक्शन प्रोसेस में देखें यहाँ पर आपका पहला होगा रिटन टेस्ट, देन होगा skill test, PST, PET। Skill test में वही टाइपिंग स्पीड आ गई आपकी, टाइपिंग टेस्ट होता है, document verification, then medical examination. अब यहाँ पर देखिए जो इसका डिटेल्ड डिटेल्ड रिटन एग्जाम है, यानी कि कौन कौन से सब्जेक्ट कितने कितने मार्क्स के आते हैं, वो आप इसके OFFICIAL NOTIFICATION में देख सकते हैं, जिसका मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मेंशन कर दिया है। ठीक है, डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा इसके OFFICIAL NOTIFICATION का भी और इस पोस्ट के लिए अप्लाई करने का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ताकि आपकी हेल्प हो जाए, आपको कहीं और सर्च ना करना पड़े इससे रिलेटेड, इस पोस्ट से रिलेटेड। ठीक है भाई, तो यहाँ पर आज के इस वीडियो को यहीं ख़त्म करेंगे। ऐसी और एग्जामिनेशन अपडेट्स के लिए, क्लासेस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें, क्योंकि डेली जॉब एप्लीकेशन क्लासेस की वीडियोस अपलोड होती हैं, आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल हैं जो। ठीक है, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक मौज लो, रोज लो, ना मिले तो खोज लो। Have a nice day.